Ten most scary amusement parks in the world, दुनिया के दस सबसे खौफनाक amusement park. नमस्कार, top ten Hindi YouTube channel की एक और जबरदस्त वीडियो में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको दुनिया के दस सबसे डरावने और खौफनाक amusement parks के बारे में बताएंगे। एक समय था जब ये amusement park खुशियों और रोमांच से भरे होते थे, लेकिन आज ये वीरान पड़े हुए हैं। वीरान पड़े ये amusement park इतने डरावने लगते हैं कि इनको देखकर ही मन में दहशत बैठ जाती है। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर दस, Six Flags New Orleans. America के न्यू ऑरलियंस में बना यह पार्क किसी समय अपने शानदार झूलों के लिए काफी मशहूर था। इस पार्क के मेगा जेफ रोलर कोस्टर और स्पॉन्ज बॉब नाम के झूले उस समय काफी फेमस थे। साल दो हज़ार पाँच में आए कैटरीना नाम के तूफान ने इस पार्क को तहस नहस कर दिया। तूफान ने पार्क का इतना नुकसान किया कि यह पार्क हमेशा के लिए बंद हो गया। तब से लेकर आज तक ये वैसे ही बंद पड़ा हुआ है। किसी समय बेहद खूबसूरत दिखने वाला ये पार्क आज किसी भूतिया खंडर की तरह नजर आता है। इसको सिर्फ देख लेने से ही मन में डर बैठ जाता है। इस पार्क के बारे में लोगों ने तरह तरह की अफवाहें भी फैला रखी हैं। बताया जाता है कि रात में इस पार्क के अंदर जोकर्स के सर कीचड़ में तैरते हैं। कुछ लोगों का मानना है कि इस पार्क में ज़ॉम्बीज भी रहते हैं। इसी तरह की अफवाहें इस पार्क के बारे में उड़ती रहती हैं। नंबर नौ, स्प्री पार्क। इस पार्क का निर्माण उन्नीस सौ पैंसठ के आसपास किया गया था। जर्मनी के बर्लिन शहर में स्थित इस पार्क को पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में खोला गया था। उस समय बर्लिन में बेहद प्रसिद्ध था। सैकड़ों मील दूर से लोग इस पार्क के मजे करने के लिए आते थे, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया वैसे वैसे लोगों में इस पार्क के लिए दिलचस्पी कम होती गई। धीरे धीरे यह पार्क पूरी तरह कर्ज में डूब गया। आखिरकार साल दो हज़ार दो में इस पार्क को बंद कर दिया गया। तब से लेकर आज तक यह पार्क बंद पड़ा हुआ है। एक समय था जब इस पार्क के खूबसूरत झूले इसकी जान हुआ करते थे। इस पार्क का रेड फेरिस व्हील झूला उस समय बेहद लोकप्रिय था। आज यह पार्क किसी डरावनी फिल्म के सेट जैसा दिखाई देता है। सालों से वीरान पड़ा यह पार्क किसी के भी दिल में डर पैदा कर सकता है। बर्लिन के लोग रात में इस पार्क में अकेले जाने को लेकर एक दूसरे से शर्त लगाते हैं, लेकिन कोई भी इस भूतिया पार्क में अकेला नहीं जाता है। नंबर आठ, अटलांटिस मरीन पार्क। इस शानदार पार्क का निर्माण ऑस्ट्रेलिया के पर्थ शहर में स्थित टू रॉक्स नाम के एक छोटे से टाउन में किया गया था। साल उन्नीस सौ इक्यासी में इसको पहली बार लोगों के लिए खोला गया था। उस समय ये ऑस्ट्रेलिया के मशहूर amusement parks में से एक हुआ करता था। इस पार्क का मजा लेने के लिए लोग दूसरे देशों से भी आते थे। इस पार्क के लाइव डॉल्फिन शो और पैडल बोट राइड के लोग दीवाने थे। उन्नीस सौ सतासी में हुए स्टॉक मार्केट क्रैश को यह पार्क झेल नहीं पाया और सिर्फ नौ साल चलने के बाद उन्नीस सौ नब्बे में इसको हमेशा के लिए बंद कर दिया गया। उसके बाद से पार्क आज तक वीरान पड़ा हुआ है। किसी समय बेहद मनोरंजक माना जाने वाला ये पार्क अब भूतिया माना जाता है। लोगों ने अफवाह फैला रखी है कि इस पार्क में बुरी आत्माओं का साया है। इस पार्क के बारे में तरह तरह की अफवाहें फैली हुई हैं। वीरान पड़ा हुआ ये पार्क रात में बेहद खौफनाक नजर आता है।
नंबर सात, Chippewa Lake amusement park. America के ओहायो स्टेट में स्थित यह पार्क सबसे पुराने amusement parks में से एक है। इस पार्क को सन अठारह सौ अठहत्तर में खोला गया था। लंबे समय तक ये अमेरिका जाने वाले टूरिस्ट के बीच आकर्षण का केंद्र बना रहा। इस पार्क के roller coasters, flying cafe, carousel और फेरिस व्हील झूले लोगों के बीच बहुत फेमस थे। उस समय अमेरिका जाने वाला हर एक व्यक्ति इस पार्क में घूमने जरूर जाता था। जैसे जैसे समय बीतता गया वैसे वैसे इस पार्क में लोगों की रुचि कम होती गई। इसका मुख्य कारण इस पार्क का घटिया मैनेजमेंट था। साल उन्नीस सौ अठहत्तर में ठीक सौ साल के बाद इस पार्क को हमेशा के लिए बंद कर दिया गया। तब से लेकर आज तक ये बंद पड़ा हुआ है। पार्क की जमीन पर घनी झाड़ियां उग गई हैं। बयालीस साल से वीरान पड़ा ये पार्क अब एक भूतिया जगह बन चुका है। इस पार्क को लेकर लोगों के दिल में एक दहशत बनी हुई है। लोग डर के कारण इसके आसपास भी नहीं भटकते हैं। नंबर छह, the Pripyat amusement park. Ukraine में बना यह पार्क उन्नीस सौ छियासी की गर्मियों में खुलने वाला था। उस समय के हिसाब से यह पार्क यूक्रेन का सबसे बड़ा और शानदार amusement park होने वाला था। इस पार्क में छब्बीस मीटर ऊंचे फेरिस व्हील झूले, बम्पर कार्ट्स और स्विंग बॉट्स लगाए गए थे, जो उस समय के हिसाब से बेहद आधुनिक थे। लोगों में इस पार्क को लेकर काफी उत्साह था। लोग बेसब्री से इस पार्क के खुलने का इंतजार कर रहे थे। हालांकि लोगों का यह इंतजार कभी खत्म नहीं हो पाया। साल उन्नीस सौ छियासी में हुआ चेरनोबिल न्यूक्लियर प्लांट धमाका इस पार्क से कुछ ही किलोमीटर दूरी पर हुआ था। इस हादसे के कारण ये पार्क कभी नहीं खुल पाया। सालों साल वीरान पड़ा रहने के कारण इस पार्क ने भूतिया रूप ले लिया। इस पार्क के झूले आज भी वैसे ही खड़े हुए हैं। एक खूबसूरत दिखने वाला पार्क एक हॉन्टेड प्लेस बन गया। बताया जाता है कि धमाके से निकले रेडियोएक्टिव पार्टिकल्स आज भी इस पार्क में मौजूद हैं। नंबर पांच, Williams Grove amusement park. America के पेंसिल्वेनिया में स्थित विलियम्स ग्रोव amusement park सबसे पुराने और लंबे समय तक चलने वाले amusement parks में से एक है। इस पार्क को सन अठारह सौ पचास में खोला गया था। अपने समय में यह सबसे आधुनिक amusement parks में से एक माना जाता था। लोगों के बीच ये पार्क इतना ज्यादा पसंदीदा था कि ये एक सदी से भी ज्यादा समय तक चलता रहा। एक सौ पचपन साल तक चलने के बाद साल दो हज़ार पाँच में इसको हमेशा के लिए बंद कर दिया गया। इतने लंबे समय तक चलने की वजह से इस पार्क के सभी कल पुर्जे बेहद पुराने हो चुके थे। इतना पुराना होने की वजह से इस पार्क ने बहुत जल्दी हॉन्टेड रूप ले लिया। इस पार्क के अंदर चारों तरफ लंबी झाड़ियां उग गई, जो इसको और ज्यादा खौफनाक बना देती हैं। ये पार्क इतना डरावना लगता है कि इसके मालिक ने इसको दो हज़ार सोलह के हैलोवीन पर एक रात के लिए खोला था। नंबर चार, Gulliver's Kingdom amusement park. बेहद अलग दिखने वाला ये theme park जापान के प्रसिद्ध ज्वालामुखी माउंट फ्यूजी के पास बनाया गया था। इस theme park का डिजाइन अठारहवीं सदी की प्रसिद्ध नॉवल गुलिवर्स ट्रैवल से लिया गया था। इस पार्क में नॉवल के मुख्य किरदार लेमुएल गुलिवर की एक सौ सैंतालीस फुट लंबी जमीन पर लेटी हुई मूर्ति बनाई गई थी। यही इस पार्क का मुख्य आकर्षण था। ये पार्क सन उन्नीस सौ सत्तानवे में खोला गया था, लेकिन ज्यादा टिकट ना बिकने के कारण इस पार्क को चार साल बाद दो हज़ार एक में बंद कर दिया गया।
ये पार्क जापान के मशहूर सुसाइड फॉरेस्ट के काफी पास बनाया गया था, जो कि एक हॉन्टेड प्लेस माना जाता है। शायद इसी कारण इस पार्क के टिकट नहीं बिक पाए। साल दो हज़ार सात में इस पार्क के स्ट्रक्चर को पूरी तरह तोड़ दिया गया, लेकिन फिर भी इस पार्क का कुछ हिस्सा अभी भी वहीं मौजूद है। पार्क का ये बचा हुआ हिस्सा बेहद डरावना दिखता है। लोग आज भी उस जगह अकेले जाने से कतराते हैं। नंबर तीन, दाढ़ी पार्क। बेल्जियम के एंटवर्प शहर में स्थित इस पार्क का निर्माण मिडिल क्लास लोगों को ध्यान में रख कर किया गया था। इस पार्क का टिकट अन्य पार्कों की तुलना में काफी सस्ता रखा गया था। इस पार्क का उद्देश्य लोगों को कम पैसों में एक प्रीमियम पार्क का अनुभव करवाना था। अपने समय में यह पार्क काफी प्रसिद्ध था और हर समय इसमें लोगों की भीड़ लगी रहती थी। एक दिन अचानक कुछ ऐसा हो गया कि इस पार्क को हमेशा के लिए बंद कर दिया गया। नॉटिक जेट राइड नाम के एक झूले में झूलते हुए एक जवान लड़के का एक्सीडेंट हो गया। इस एक्सीडेंट में लड़के ने अपना एक हाथ हमेशा के लिए खो दिया। इस घटना के बाद पार्क में लोगों की सेफ्टी पर सवाल उठने शुरू हो गए। आखिरकार साल दो हज़ार दो में इसको बंद कर दिया गया। किसी समय लोगों से भरा रहने वाला पार्क आज वीरान पड़ा हुआ है। ये पार्क आंटवर्प शहर की सबसे हॉन्टेड जगह में से एक है। लोग दिन में भी इस पार्क के अंदर घुसने की हिम्मत नहीं कर पाते हैं। नंबर दो, Boblo Island amusement park. Canada के एमहर्ट्सबर्ग टाउन में इस पार्क को सन अठारह सौ अट्ठानवे में खोला गया था। उस समय यह कनाडा का सबसे अच्छा amusement park माना जाता था। यह पार्क अपने शानदार और बड़े झूलों के लिए प्रसिद्ध था। इस पार्क की चकाचौंध कर देने वाली रोशनी लोगों को अपने पास खींच लेती थी। क्योंकि यह पार्क एक आइलैंड पर मौजूद था, इसलिए लोगों को पार्क में पहुंचने के लिए बोट से जाना पड़ता था। समय के साथ साथ लोगों में इस पार्क के लिए रुचि कम होती गई। साल उन्नीस सौ तिरानवे में पिचानवे साल लोगों का मनोरंजन करने के बाद यह पार्क हमेशा के लिए बंद हो गया। सत्ताईस साल से बंद पड़ा यह पार्क अब एक हॉन्टेड प्लेस का रूप ले चुका है। इस पार्क के खौफनाक नज़ारे किसी के भी दिल में डर पैदा कर सकते हैं। लोगों ने इस आइलैंड के बारे में तरह तरह की अफवाहें भी फैला रखी हैं। इस जगह को शापित समझा जाता है। नंबर एक, river country water park. Florida के ऑरलैंडो शहर में बना ये पहला वॉल्ट डिज्नी water park था। ये पार्क लोगों के लिए सन उन्नीस सौ छिहत्तर में खोला गया था। खुलने के कुछ समय बाद ये पार्क लोगों के बीच बहुत प्रसिद्ध हो गया था। उस समय ये पार्क फ्लोरिडा का सबसे अच्छा वेकेशन स्पॉट कहलाया जाता था। गर्मियों की छुट्टियां मनाने के लिए पूरे फ्लोरिडा में इससे बेहतर जगह कोई नहीं थी। शुरुआती पंद्रह सालों में पार्क की डिमांड काफी अच्छी बनी रही, लेकिन उसके बाद लोगों में पार्क की रुचि कम होने लगी। घटती हुई डिमांड के कारण ये पार्क साल दो हज़ार एक में बंद कर दिया गया। उन्नीस साल से यह पार्क बंद पड़ा हुआ है। पार्क के अंदर झाड़ियां और घास फूस उग गई है। अपने समय में बेहद आकर्षक दिखने वाला ये पार्क आज एक डरावना खंडहर बन चुका है। इस पार्क का स्ट्रक्चर अब एक हॉन्टेड प्लेस जैसा नजर आता है। सालों साल इस डरावने पार्क के आसपास कोई इंसान नहीं भटकता है। तो दोस्तों, ये थे दुनिया के दस सबसे डरावने amusement parks.
आपको इनमें से कौन सा पार्क सबसे डरावना लगा, हमें कमेंट करके बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। हम ऐसे ही रोमांचक वीडियोस आपके लिए हर रोज लेकर आते रहते हैं। धन्यवाद।